नमस्ते भारत, जय हिंद। आपका स्वागत है हमारे channel Ravi Kant RK production में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो रेवेन्यू पेपर्स के रिलेटेड है। अगर आप Himachal Pradesh के हैं तो मैं आपको आज एक website के बारे में बताऊंगा। उस website से कैसे आप revenue records download कर सकते हैं, कैसे आप अपने revenue record चेक कर सकते हैं, tatima एंड nakal jamabandi जो भी होता है रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिलेटेड, आप कैसे उसको डाउनलोड कर सकते हैं। This is the government website and all records from the government portal. So you can download it free, it is free and you can see your land records. So in this topic today we will teach you how to download, download your records and this is for Himachal Pradesh. और जो मेरे दूसरे राज्य के भाई बहन हमारे बंधु हैं वो भी अपने राज्य की website सर्च कर सकते हैं कि उनके revenue records कौन सी website में हैं, उसके हिसाब से वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आज का जो हमारा वीडियो है वो स्पेशली Himachal Pradesh के लोगों के लिए है। वो अपने revenue records कैसे खुद अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि ये कैसे हमें काम करना है। तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और इसको पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसमें आपको क्या अच्छा लगा और क्या ख़राब लगा और क्या इसमें जानकारी और ऐड हो सकता है। Thank you.
तो दोस्तों आपका स्वागत है। अभी हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ गए हैं और सबसे पहले आप अपना कोई भी ब्राउज़र खोलिए, जैसे मैंने गूगल क्रोम खोल दिया है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एचपी revenue department और इसको सर्च कीजिए। जब आप ये सर्च करेंगे तो आपको सबसे ऊपर ही Himachal dot N I C dot in नाम से website मिलेगा। इस पर आप क्लिक कीजिए। तो क्लिक करने के बाद ऐसे आपकी website यहाँ पर ओपन हो जाएगी। इस वाली website में आप एचपी सर्कल रेट भी देख सकते हैं और ये यही काम अगर आपको मोबाइल पर करना है तो इसके लिए Himachal Pradesh सरकार की एम भूमि, एम हिम भूमि ऐप है, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और view transfer order of HP govt employees के देखने हैं तो आप वो भी यहाँ से देख सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको लैंड रिकॉर्ड्स के बारे में बता रहा हूँ, tatima के बारे में बता रहा हूँ, jamabandi आपको कैसे डाउनलोड करनी है उसके लिए आप यहाँ क्लिक कीजिए। जो click to view land records लिखा है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने website ओपन हो जाएगा।
और इस website में आपको क्या-क्या करना है, क्या-क्या रिकॉर्ड डालने हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे आपको जिस ज़िला का लैंड रिकॉर्ड सर्च करना है आप यहाँ से उसका सर्च कर लीजिए। जैसे मैं उदाहरण के लिए अभी मंडी सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद तहसील आपका क्या है वो सर्च कीजिए। तो जैसे मैं उदाहरण के लिए अभी आपको यहाँ पर मंडी तहसील का डालूँगा और आपका गांव कौन सा है जहाँ के आपको लैंड रिकॉर्ड सर्च करने हैं, आप वहाँ का गांव का नाम डालिए। यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ है तो आपको सर्च करने में सुविधा होगी। जैसे मुझे यहाँ पर सर्च करना है उब्बा, उब्बा मुझे सर्च करना है तो मैं ऊ में जाऊँगा। ये देखिए यहाँ पर हमें उब्बा मिल गया, उब्बा मैंने सेलेक्ट किया। अब हमें जमाबंदी कौन से टाइम की चाहिए उसके लिए हमें, जैसे हम लेटेस्ट ही मोस्टली चाहिए होती है तो हम लेटेस्ट जो भी यहाँ पर ईयर होगा उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक क्लिक होता है जमाबंदी वो tatima। यहाँ पर यहाँ आप देखेंगे खसरा नंबर, तो यहाँ हमें कौन से खसरा नंबर का लैंड रिकॉर्ड सर्च करना है वो यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो उदाहरण के लिए जैसे मुझे अभी 475 का चाहिए तो मैं 475 यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा। आपको जो चाहिए वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको सेटलमेंट का मैप चाहिए तो यहाँ क्लिक कीजिए, लेटेस्ट मैप चाहिए तो आप यहाँ क्लिक कीजिए। जैसे मुझे सेटलमेंट का मैप चाहिए तो मैंने सेटलमेंट वाले मैप पे क्लिक किया। ईमेल और मोबाइल नंबर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सीधा यहाँ पर जो भी ये सामने कोड आया हुआ है इस कोड को डालिए। ये डालते ही आप ओके कर दीजिए तो आपकी प्रोसेसिंग चालू हो जाएगी। अब आप देखेंगे कि ये ए, खुल नहीं रहा है, हमारा टैब नहीं खुल रहा है। उसके लिए यहाँ देखिए आप, ये पॉपअप ब्लॉक किया हुआ है, इस वजह से ये खुला नहीं है। इसको आप यहाँ पे ऑलवेज अलाउ करेंगे और डन कर देंगे। ये करने के बाद अब आपका ये कोड है दोबारा चेंज हो गया। ये आप दोबारा डालिए सेवन क्यू फोर एल, जो भी आपका कोड आएगा वो डालिए और इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आप देखेंगे पॉपअप के थ्रू एक न्यू टैब ओपन हुआ है और यहाँ पर आपका सारा रिकॉर्ड ये आ गया है जिसको कि हम लोग सर्च करना चाहते थे। यहाँ पर आप देखेंगे कौन से ज़िला में है, तहसील क्या है, उसका कानून गो वृत्त कौन सा है, पटवार वृत्त कौन सा है और मोहाल कौन सा है, ईयर कौन सा है, इसमें सारा डिटेल आ गया। और ये किसका लैंड है, कितना लैंड है, वो सब आ गया। आप इसमें देखेंगे हिमाचल प्रदेश सरकार का ये लैंड है और इसका खसरा नंबर है 475, कब्जा वन विभाग, ताबे हकूक, बर्तन बर्तन दान, इसमें सब कुछ मतलब आ जाता है।
और फिर आप लैंड का देखेंगे कि ये कितना लैंड है, तो ये देखिए ये लिखा हुआ है, इसमें ये साफ-साफ लिख रहा है कि ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का मतलब हुआ कि ट्वेंटी नाइन बीघा है, जीरो वन का मतलब हुआ जीरो वन बिस्वा है और जीरो टू जो है वो बिस्वांसी है। सबसे छोटी बिस्वांसी होती है, फिर उसके बाद बिस्वा होता है, फिर बीस बिस्वे का एक बीघा बनता है। तो ये जो लिखा गया है ट्वेंटी नाइन बीघा, जीरो वन बिस्वा और जीरो टू बिस्वांसी। और ये कैसी लैंड है, जंगल महफूजा महदूदा ये लैंड है। इसमें लैंड की किस्म भी बताई गई होती है। अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर इसका पूरा tatima भी दिया होता है। अभी हमारा जो सर्वर है वो थोड़ा शायद स्लो चल रहा है, इस वजह से ये आया नहीं है, अदरवाइज़ ये यहाँ पर इसका tatima भी आ जाता है। तो उसको अब इसको आप सेव करने के लिए सेव एज पीडीएफ पर क्लिक करेंगे तो हमारी जो ये फाइल है ये पीडीएफ में सामने आ जाएगी। उसको फिर हम लोग सेव कर सकते हैं और इसका हम लोग प्रिंट निकाल सकते हैं। अभी आप देखिए कि ये पीडीएफ फॉर्मेट में आ गया है। इसको आप यहाँ पर इस बटन पर क्लिक करके इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर सेव एज करके इसको पीडीएफ में आप सेव भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको नाम देना है तो नाम भी दे सकते हैं। और आप देखेंगे format Adobe Acrobat document Adobe PDF में है ये। इसको हमने सेव कर दिया और सेव करने के बाद इसको बंद कर देंगे तो ये हमारा सेव हो गया है। अगर हम इसको देखेंगे कि ये कहाँ सेव हुआ है, डाउनलोड में जा कर के ये हमारा सेव हो गया है। तो ऐसे ही आप अपने लैंड के रिकॉर्ड जो हैं आप देख सकते हैं और अपनी ज़मीनी हकीकत कैसी है, क्या है, कहाँ है, आप उसमें आपके बन्ने कैसे हैं, आपकी बाउंड्री कैसी है, कहाँ क्या है, आप सारा रिकॉर्ड इसमें देख सकते हैं और अपनी jamabandi जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसको कहीं भी आप लगा भी सकते हैं। अभी मैंने देखा है कुछ एरिया में क्या है कि जैसे हम लोग खुद अगर डाउनलोड करके ये ले जाते हैं तो गवर्नमेंट ऑफिस वाले बोलते हैं कि आप लोक मित्र केंद्र से लाइए तो तब जा कर के हम लोग इसको एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन मेरा ये मानना है कि जब वो भी ऑनलाइन ही डाउनलोड करते हैं, हम भी ऑनलाइन ही डाउनलोड कर रहे हैं, तो ये जो है एक्सेप्टेबल होना चाहिए। इसके लिए हमें आवाज़ उठानी चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छी website है, सरकार की सरकार की website है, जिस जहाँ से हम revenue record download कर सकते हैं और ये ऑथेंटिकेटेड है, भारत सरकार की है और बिल्कुल फ्री है, हिमाचल सरकार द्वारा जनहित में जारी है। तो इससे हम लोग अपनी ज़मीनी हकीकत सारा रिकॉर्ड जान सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, इसको आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कैसा लगा, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं और ऐसी ही जानकारी हम आपको देते रहते हैं। तो इसको ज़रूर शेयर कीजिए और हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।